बेटेनी की बाप की हत्या पुलिस को गुम्रह करने रची थी साजिस पुलिस ने किया हत्या का खुलासा नमस्कार मैं हूँ अंजिना और आप देख रहे हैं दाखाबरदार नियूस आई शुवात करते हैं आज की बड़ी खबर से चौरहटा थाना शेत्र अंतरकत ग्राम खड़ा निवासी रामानन साकेत की हुई हत्या का पुलिस ने खुलासा कर दिया है मृतक की दो बेटों ने मिलकर पिता की हत्या की थी और पत्नी ने साक्ष मिटाने में बेटों का साथ दिया वही पुलिस को जूटी कहानी सुना कर गुमरह करने का प्रयास किया लेकिन पी एम रिपोर्ट आने के बाद पूरे मामले का खुलासा हो गया CSP ने बताया के मृतक नामानन शराब पीने का आदी था और रोजाना नशे में घर पहुँचकर जगड़े करता था घटना दिनांक 15 नवमर की रात भी वह शराब के नसी में पहुचा और वह अपने बेटों के साथ जगड़ने लगा जिसके बाद दौनों बेटों ने मिलकर पहले तो डंडे से मार पीट की फिर गला दवा कर हत्या कर दी हत्या के बाद शब को घर के सामने फेक दिया और सोभा जब हला हुआ तो अंजानों की तरह पुलिस को शिकाद की और पुलिस को यह बताया कि शराब के नसी में पिता घर पहुचा था और बाहर ही सो गया और सोभा उठा ही नहीं पुलिस ने शब को पीएम के लिए भेजा जिसमें गला दवाकर हत्या की बात सामनी आई तब पुलिस ने सक्ती से पूस्ताच की और पूरे मामले का खुलासा हो गया से एमपी शेवाली चत्रुबेदी के नेतातु में पूरी घटना के हर पहलू की जांच की गई जिसके बाद पुलिस आरूपयों तक पहुंच सकी पुलिस ने म्रतक के बेटो रिदी साकेत, नीले साकेत और म्रतक की पत्नी राजवती साकेत को आरूपी बना कर जेल भेजिया है रीवा से विजय तिवारी की रिपोर्ट और म्रत हालत में पड़ा हुआ है सूचना पर से तत्काल थाना स्टाप पोचा और वहां पर तस्तिक की मर्ग कायम किया तस समय घरवालों द्वारा जानकारी दी गई और पोजिस की गुमराय किया गया कि सम्मंदे चुम्रतक है वह रात्री में चोट कहीं बाहर से लगा के आयе था और घर में आके लेट गएथा और सुगाए उसकी मरत्व हो गई उक्तर पर से आने लोगों से पूस्टाज की और आने लोगों द्वारा भी आसपास की लोगों द्वारा भी उसके घरचना के सम्मंद में कोई जानकारी देना नहीं बताया गया, तक पास्चाथ इसमें आगामी विवेचना की गई, जाच की गई, पी-म कराया गया और जो भी साक्ष सामने आये, उसकी आधार पर फिर इसमें मर्ग पर से अपराद पंजीवध हुआ है और इसमें जो चीजें विवेचना के बास सामने आई हैं, उसमें सामने आया है कि सम्मंदित की म्रत्व गला दवाकर की गई है और उस पर प्रहार किया गया था, जिस पर से उसकी म्रत्व हुई है, तद पस्चात उप्तिसाफ्चों के आदार पर जब घरवालों से सक्ती से पूस्टाश की गई, तो म्रत्व के दो लड़कों ने और उसकी माने जोर्म करना कबूल किया, हत्या का में कारण गहरेलू विवाद था, जिस पर जाए से वो शरापी के रात्री में पंदा तारी को आया हुआ था गर पर, और उसी पर से लेकर उसका लड़के से विवाद और लड़के को आप सब देखए तो दोनों में जुमा जटकी हो गई, और फिर उसके लड़के ने जो उतका मजला लड़का और चोटा लड़का था, दोनों में ताओ में आकर उसके त्रहार किया, और जब लगड़ी से उसको मारा तो उसकी मरत्व नाओने पर उसकी गला कब्दे कहे गए तो लड़के को उस पर काफी क्रोध आया और दोनों में जूमा जटकी हुई बीच बचाव करने दूसरा लड़का भी आया उससे भी जूमा जटकी हुए फिर दोनों लड़कों ने मिलकर अपने पिता की हत्या कर दी और इसमें उनकी मा के द्वारा भी इस में साथ दिया गया और साक्षी भी चुपा गये और पुलिस को गुमराय हैं और जब आगामी विवेचना में और साक्षी की आदार पर चीजिए सामने आई तो उस पर से तीनों पर अपराद पंजीवद किया गया है और वरतवान में तीनों को गिरफ तार करकी जेल- अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें